नमस्कार दोस्तों, इनकी एज थर्टी सेवन है। अब देखते हैं इनके हाथ में क्या क्या प्लस माइनस है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी सीधी रेखा या धनुषाकार रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। अगर ये पाम यहाँ से जो फोटोग्राफ में दिख रहा है, यहाँ पर चौड़ाई कम और यहाँ पर चौड़ाई ज़्यादा दिख रही है, ऐसी अगर स्थिति होती है तो व्यक्ति जनरली पार्टनरशिप करने की सोचता है। ये फैक्ट्री ओनर है तो जॉब वाली बात तो होती नहीं, जनरली या तो जॉब करता है या पार्टनरशिप करता है, दो में से कोई एक व्यक्ति कार्य करता है ये। और चौड़ाई लिए हुए पाम है तो व्यक्ति मेहनती भी भरपूर होता है और थोड़ा सा रेक्टेंगल भी है तो सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होता है। फर्स्ट फैलेंज काफ़ी नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तत्वों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे और पैडिंग भी अच्छी है, यानी मांसल भी है, तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं। प्लस थोड़े से फैलेंज बड़े हैं तो एनालिटिकल पर्सनालिटी भी होंगे फर्स्ट फैलेंज। और यहाँ पर एक तिल है, जुपिटर पर तिल कोई बहुत बड़ा नुकसान तो नहीं देता, यानी नुकसान तो देता ही नहीं, आर्थिक नुकसान तो देता ही नहीं है, पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होता है इसके कारण जो हमसे उम्र में बड़े होते हैं यानी बुजुर्ग लोग होते हैं, उनसे डांट यानी उन उनसे हमें सुनना ज़्यादा पड़ता है बस। सुर ये उंगली भी बड़ी है तो व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव मिलता है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। और समय कैसा भी चलता हो जीवन का आनंद जरूर लेते ये लोग। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति कमज़ोर होता है। बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइन है। ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं सुंदर होता है, वाणी उसकी अच्छी होती है, मीठी होती है, बिजनेस सेंस पावरफुल होता है और बड़ी लाइन है तो बुढ़ापे में भी आर्थिक आर्थिक उन्नति बनी रहेगी। और थोड़ा सा ये पार्ट उभार हो तो नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा रखता है। हाँ, इनके जो सन माउंट का जो फोटोग्राफ्स आया है वो चाहिए वैसा नहीं आ पाया जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, पर फिर भी बहुत कुछ दिख रहा है। मुझे ऐसा लगता है इनके हाथ में और दो चार साइनें होनी चाहिए, फिर भी देखने की कोशिश करते हैं। एक स्पष्टता तो यहाँ पर क्लियर कट ये साइन के द्वारा मिल रही है। एक ये एक यहाँ पर भी संकेत दिख रहा है, पर ये इतना स्पष्ट फोटो नहीं आया। एक यहाँ पर है, दो, एक यहाँ पर भी है। ये साइन तो दूसरे फोटोग्राफ में भी क्लियर शो हो रही है। एक यहाँ पर भी है, एक यहाँ पर भी है। और दूसरा फोटोग्राफ भी है। यानी साइन है तो भरपूर है, तो व्यक्ति के जीवन में समृद्धि तो रहती होगी। ठीक है, फेट लाइन पर जो जो हमें दिखेगा वो मैं बताने की कोशिश करूँगा आगे। एक यहाँ पर भी है और वो जो बताई थी देखिए यहाँ पर स्पष्टता से शो हो रही है। यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी छोटी है।
सिंधिया।
तो इतनी तो मुझे दिख रही है, कहीं पर मुझे यहाँ पर भी संकेत दिख रहे हैं, पर इतनी स्पष्टता नहीं है, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता इसके बारे में। अब चलते हैं इनके रेगुलर पाम पर। यहाँ पर विद्या रेखा है, व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति भी करता है और लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं और जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। ये पार्ट थोड़ा सा भी उभारो तो व्यक्ति को सुबह उठने में आलस्य आता है, अच्छा नहीं लगता। ये भी इनकी खासियत रहती है। इनकी फेट लाइन है वो सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। या तो इनकी खुद की फैक्ट्री है, या तो उस फैक्ट्री में जॉब वर्क करते होंगे, या विदेश में सप्लाई जाता होगा, यानी एक्सपोर्ट का काम होगा। दो में से कोई ना कोई एक काम होगा, यानी किसी और के प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग, जॉब वर्क या विदेश से धन प्राप्ति। और एक लाइन जुपिटर की ओर भी जा रही है तो व्यक्ति को चार लाभ देती है। पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे, और ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलता है, किसी को तीन, किसी को दो, किसी को एक।
जुपिटर माउंट मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है, तो खाने के शौकीन हो, शौकीन होंगे। पारिवारिक सांसारिक सुख व्यक्ति को अच्छा मिलता है। इनको सुनने की आदत नहीं होती, सुनाने की आदत होती है। हाँ, इनसे कोई बड़ा जुपिटर माउंट वाला आ गया तो उससे सुन लेंगे, बाकी सुनाने की आदत होती है, ये एक माइनस पॉइंट होता है। यहाँ पर एक सिंगल लाइन है, ये व्यक्ति को palmistry एस्ट्रोलॉजी में ध्यान देती है, ध्यान जाता है इनका, और सेवा भाव भी देती है। बाकी कंटिन्यू सीधी खड़ी लाइन है, ये व्यक्ति को नीचे गिरने नहीं देती, खराब समय भी हो तो व्यक्ति अपनी जगह पर टिका रहता है। अंदरूनी मंगल मध्यम टाइप का है, मैं ये नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा शारीरिक ऊर्जा होगी, मध्यम टाइप की रहेगी इनकी शारीरिक ऊर्जा। और यहाँ पर एक दो लाइनें दिख रही है व्यक्ति को। जनरली ये नहीं होता कि खुद को ही पेन उठाना हो, पर पुलिस स्टेशन और कोर्ट के चक्कर कभी ना कभी तो काटने पड़ते हैं, या तो खुद के लिए या किसी और के लिए। और बाहरी मंगल अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। यहाँ पर एक क्रॉस बन रहा है चंद्र पर, ये क्रॉस व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग देता है, हमेशा डर लगता है जीवन के प्रति, आज मैं जहाँ पर हूँ उससे नीचे गिर गया तो इस तरह की फीलिंग देता है। मैं इसका उपाय दे दूंगा। जीवन रेखा पर ये फोर्क, ये व्यक्ति को यात्राएं भरपूर करवाता है। और चंद्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति का विदेश से संबंध आता है, चाहे बच्चों के द्वारा आए, बिजनेस के द्वारा आए, चाहे घूमने जाओ। पानी अच्छा लगता है, अच्छे परचेसर होते, वैल्यू फॉर मनी परचेस करने वाले होते और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। और एक बुध लाइन भी है, यहाँ से निकल रही है और इसके द्वारा मनी ट्रायंगल भी बन रहा है, पर बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल तो नहीं बनता, पर ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं। फिश साइन है, भरपूर है इनके हाथ में, तो धन आता रहेगा जीवन में। शुक्र पर्वत बहुत ज़्यादा अच्छा है, ऐसे लोग लग्जरियस लाइफ जीने वाले लोग होते हैं। इनको गर्मी ज़रा भी अच्छी नहीं लगती, पानी अच्छा, कपड़े अच्छे पहनते, अच्छी तरह रहते, ये सारा गुणधर्म इनमें पाया जाता है। हृदय रेखा के दो पार्ट है, एक पार्ट यहाँ चला और जो जुपिटर को छू रहा है, और एक थोड़ा सा मंगल की ओर देख रहा है, तो ये गुस्सा दिलाती है शुरुआती जीवन में, पर फिर धीरे धीरे व्यक्ति नॉर्मल होते जाता है, गुस्सा कम हो जाता है।
और ये जो लाइनें चाह रही है, ये मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देंगे और पैसा वापस नहीं आएगा। और ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है और ये लाइन है, फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और ये लाइन जनरली इंपोर्ट एक्सपोर्टरों के हाथ में भी पाई जाती है, ऐसे या ऐसे, पर इनके हाथ में कहीं पर स्क्वायर साइन नज़र नहीं आ रही है। एक हो ना हो परिवार में किसी और व्यक्ति के पास हो। अब माइंड लाइन देखे तो माइंड लाइन पर भी भरपूर दबाव दिख रहा है। जुपिटर से स्टार्ट हो रही है तो महत्वाकांक्षी तो बनाती है, और यहाँ पर चलकर सीधी जा रही है। और यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे प्रॉब्लम, अगर ये यव साइन होगी, मुझे चाहिए वैसी स्पष्टता इनके फ़ोटो में आई नहीं पाई। इन्होंने काफ़ी मेहनत की। ये जो पार्ट है, अगर ये यव साइन होगा तो इन्होंने काफ़ी पेन उठाया होगा इस पीरियड में। ये पीरियड होगा तैंतीस या बत्तीस के आसपास से लेकर तीन, तीन एक साल का प्रॉब्लम उठाया हो सकता है। और नहीं होगा तो इस, इस पीरियड में इन्होंने प्रेशर झेला होगा। और उसके बाद ये माइंड लाइन अच्छी चल रही है, पर यहाँ तक देखिए माइंड लाइन पर कितना दबाव है। ये जब गहरी होती है, डार्क होती है या सूजन होती है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति प्रेशर में रहता है, इतना आनंद से जीवन नहीं जी पाता। और ये पीरियड होगा इनके जीवन का लगभग 45, 46 तक या मैक्सिमम 48 तक। और उसके बाद ये लाइन काफ़ी सुंदर बन रही है और अप टू एंड तक जा रही है। तो बुद्धि प्रतिभा तो भरपूर रहेगी और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा धार्मिक भी बनते जाएंगे ये। अब जीवन रेखा पर देखें तो जीवन रेखा पर एक 26 के आसपास मुझे कट नज़र आ रहा है, तो कोई ना कोई रुकावट आई होगी। उसके चार साल पहले भी एक कट है, तीन साल या चार साल पहले। फिर इस लाइन ने इनके जीवन में शादी कराई और उसके बाद एक राहु रेखा 38 में, और इसके बीच में बहुत सारी राहु रेखा है, तो जीवन तो कष्टपूर्ण ही रहा होगा। इसके बीच में कंटिन्यू राहु रेखा है, छोटी बड़ी मध्यम टाइप की चल ही रही है शादी के बाद, तो जीवन तो कष्टपूर्ण रहा होगा। हाँ, एक ऑफशूट मिल रहा था तो कोई ना कोई बेनिफिट भी इनको इस पीरियड में आई होगी, पर इसका उद्गम स्थान पता नहीं चल रहा है। अब ये अगर यहाँ से निकलता होगा तो शादी के दो साल के बाद कोई ना कोई सफलता मिली होगी, नहीं तो फिर यहाँ से कहीं और से होगा तो दूसरा, पर एक ऑफशूट जरूर है। अब वो कहाँ से निकल रहा पता नहीं चल रहा, हम कलर फोटोग्राफ में देखने की कोशिश करते हैं।
हाँ, लगभग दो साल के बाद ही दिख रहा है। उसके बाद ये राहु रेखा अभी आनी बाकी है, इनको ये राहु रेखा पेन देगी। उसके बाद 42 में एक राहु रेखा है, उसके बाद 44 में एक ऑफशूट है, फिर ये हो गई 38, 42 और ये 44 और ये 46 में एक राहु रेखा है और 48 में एक ऑफशूट भी है और नियर एंड डियरर की डेथ भी है। उसके बाद 51 में ऑफशूट है, उसके बाद 55 में नियर एंड डियरर की डेथ है और 62 में एक ऑफशूट है। और जीवन रेखा पर ये फोर्थ व्यक्ति को और एक छोटी सी रेखा है, उसके बाद भी 62 में। और ये जो लाइन है, मैं वापस रिपीट करता हूँ, कहीं ना कहीं मुझसे गड़बड़ ना हो। ये 26 के आसपास राहु रेखा ने काटा, उसके पहले दो तीन साल पहले भी एक राहु रेखा ने काटा था। ये रेखा ने 32 में शादी कराई, ये 38 में एक राहु रेखा आ रही है और इसके बीच में बहुत सारी रेखाओं ने काटा है और यहाँ पर एक ऑफशूट भी है। तो 32 के आसपास कोई ना कोई सफलता भी मिली होगी और ये 38 के बीच में बहुत सारी राहु रेखा है, तो ये जीवन तो कष्टपूर्ण रहा ही होगा इनका। 38 के बाद 42 में राहु रेखा ने काटा, 42 के बाद 46 में काटा और उसके पहले एक ऑफशूट भी है। 44 के बाद कोई ना कोई सफलता भी मिलेगी। और इसी पीरियड में इसके आसपास में एक ऑफशूट भी है, यानी एक आध साल के बीच में, और नियर एंड डियरर की डेथ भी है। उसके बाद नियर एंड डियरर की डेथ है और उसके बीच में भी एक ऑफशूट है, यानी 53 के आसपास भी है। उसके बाद 62 में एक ऑफशूट है और एक 63 में एक राहु रेखा भी है और उसके बाद कोई राहु रेखा नहीं है और ये पूरी यात्रा रेखाएँ है। अब इनकी धन रेखा को समझते हैं।
धन रेखा चाहिए वैसी दमदार है ही नहीं। ये तो बहुत सारी फिश साइनें हैं तो ये कहीं ना कहीं अच्छी स्थिति में होंगे, नहीं तो इस तरह की धन रेखा व्यक्ति को प्रोग्रेस नहीं करने देती और एक्सपेंसिव पीरियड देती है। ये पीरियड इनका एक्सपेंसिव रहा होगा अप टू थर्टी थ्री तक का। उसके बाद कहीं ना कहीं थोड़ी सी रेखा पर, उस पर भी देखे कितने सारे कट, और अभी तो वर्तमान में तो बड़ा कट लगा हुआ है। अब ये पीरियड होगा यहाँ से जब इनकी रेखा अच्छी बनी, यानी थर्टी टू से या थर्टी थ्री से अच्छी बनी, तो उस पर रेखाएँ काट रही है, तो ये व्यक्ति को आर्थिक नुकसान देती है। और वर्तमान पीरियड में तो बहुत बड़ी रेखा ने कट लगाया हुआ है, तो ये बड़ा आर्थिक नुकसान इनको गया होगा या जाने वाला है। उसके बाद भी ऐसी कोई दमदार धम रेखा नहीं है, कहीं ना कहीं फूली हुई, और ये पीरियड थोड़ा सा और ख़राब जाएगा। यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होगा, ये एज होगी इनकी इन्वेस्टमेंट की फोर्टी टू फोर्टी थ्री के आसपास, और यहाँ से फोर्टी थ्री के आसपास ही समझो, और उसके बाद ये दो साल थोड़े से और ख़राब जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा फैली हुई है रेखा, और फिर यहाँ से फिर वापस रेखा चल रही है। पर ओवरऑल अगर मैं देखूं तो इतनी दमदार धन रेखा नहीं है, तो पीरियड तो इनकी जो लाइफ रहेगी वो तो एक्सपेंसिव ही रहने वाली है। हाँ, बहुत सारी फिश साइनें होगी जो हम किंतु परंतु में देखने की कोशिश कर रहे थे, अगर वो होगी तो कहीं ना कहीं पैसा आएगा, पर लाइफ तो एक्सपेंसिव रहेगी इनको, और एंड तक कमाते रहेंगे, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। धन रेखा कंटिन्यू है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।